Hello everyone, tarot with M Singh में मैं अपने सभी व्यूवर्स का बहुत बहुत स्वागत करती हूं। हमेशा की तरह मॉर्निंग में मैं आपके लिए लेकर आई हूं आपके पार्टनर की करंट एनर्जीज, साथ ही साथ उनका नेक्स्ट एक्शन आपकी तरफ क्या होगा ये भी हम जानने की कोशिश करेंगे। सो, आज मैं मेजर अरकाना से देखूंगी फाइव कार्ड्स और मेजर अरकाना से मेजर अरकाना से फाइव कार्ड्स लेने के बाद उसे हम tarot से क्लैरिफाई करेंगे और फिर हम देखेंगे नेक्स्ट एक्शन। सो शुरू करते हैं। प्लीज़ गाइड करें एंजल्स मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स की करंट एनर्जी कलेक्टिव लेवल पे, current feelings, current energy, current situation. Five cards क्या चल रहा है मेरे व्यूअर्स के पार्टनर की करंट एनर्जी में, उनके दिल दिमाग में क्या चीज़ें चल रही हैं, उनके लाइफ में क्या चल रहा है, ज़्यादातर लोगों के लाइफ में कलेक्टिव लेवल पे क्या एनर्जीज हैं। Hangman, judgement, temperance, death, last card, one more card. Death के बाद अक्सर देखा गया है the fool ही आता है। फ्रेंडशिप अच्छी है इन दोनों की। बॉटम ऑफ the deck है justice with the chariot. Decision लेने वाले हैं, कोई बड़ा डिसीजन हो सकता है आपके लव लाइफ से रिलेटेड, अपने रिलेशनशिप से रिलेटेड। यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि ये बहुत कोशिश कर रही हैं या कर रहे हैं अपने लव लाइफ को बैलेंस में रखने की, बैलेंस बनाकर चलने की, आप भी खुश, उनका परिवार भी खुश, इस तरह की एनर्जी। बट जब इनको लगेगा कि नहीं अब ये नहीं हो पा रहा है या मैं अटका हुआ फील कर रही हूँ या कर रहा हूँ, तो ये कुछ एक सिचुएशन को ख़त्म करेंगे और दूसरे सिचुएशन की तरफ आगे बढ़ेंगे। ठीक है, तो ये एनर्जी यहाँ दिख रही है। जो भी है ये जस्टिस चाहते हैं खुद के साथ भी, अपने लव लाइफ में भी, और एक नई शुरुआत करना चाह रहे हैं केयर फ्री होके, किसी के दबाव के बिना, बिल्कुल अपनी मर्जी से एक नई शुरुआत करना चाह रहे हैं। सो ये यहाँ पर एनर्जीज हैं। जो मेजर अरकाना से साइंस हैं वो है Sagittarius, Libra, Pisces, Taurus, Scorpio. ये साइंस मेजर आए हैं मेजर लेवल पे। आपका या आपके पार्टनर का सन साइन या मून साइन हो सकता है।
क्लैरिफाई करें इन कार्ड्स को एंजल्स, क्यों आए हैं ये कार्ड्स करंट एनर्जी में। The hanged man क्यों आया है hanged man? Three of swords, six of cups, justice, eight of pentacles, three of wands. एक एक करके बताती हूँ क्योंकि आप में से सबकी एनर्जी एक जैसी नहीं हो सकती। तो जितनी एनर्जीज आई हैं हैंग्ड मैन को क्लैरिफाई करने में, वो सबकी एनर्जी बता रही हूँ। आप में से कुछ लोग जो सिंगल हैं, हो सकता है कि आपके पार्टनर किसी थर्ड पार्टी सिचुएशन में हों, या अगर ऑलरेडी वो थर्ड पार्टी उनकी वाइफ है या हस्बैंड है, मैरिड हैं, अगर ऑलरेडी आप दोनों के बीच में यहाँ पे अगर थर्ड पार्टी सिचुएशन है, तो यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि कुछ ना कुछ कर्मा ये फेस कर रहे हैं, कार्मिक सिचुएशंस ये फेस कर रहे हैं या कर रही हैं, ठीक है, बीच में अटके हुए हैं, उस सिचुएशन में अटके हुए हैं। आप में से कुछ लोगों के पार्टनर्स हो सकता है किसी तरह के लीगल सिचुएशन में अटके हुए हैं, बहुत टाइम से निकल नहीं पा रहे हैं, इस वजह से आप भी वेटिंग में हैं और वो भी वेटिंग एनर्जी में हैं। आप में से कुछ लोगों के पार्टनर यहाँ पर ऐसा लग रहा है जैसे कि काम बहुत ज़्यादा है उनके ऊपर, या बहुत ज़्यादा उनके ऊपर एक रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, वर्क का बहुत ज़्यादा प्रेशर है, या फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में है, जिसकी वजह से वो अभी रिश्ते को लेकर आगे बढ़ते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं या नहीं आ रहे थे। बहुत टाइम से हो सकता है कि इस सिचुएशंस की वजह से आप दोनों का रिलेशनशिप अटका हुआ है किसी फेज़ में, ठीक है। इमोशनली आपके साथ हैं, लेकिन अगर आप इनसे कमिटमेंट मांगती हैं या मांगते हैं या शादी के बारे में पूछते हैं तो ये इंतज़ार या डीले कर रहे हैं या आपको टाल रहे हैं, एक तरह से पोस्टपोन होता जा रहा है सिचुएशन। तो इसीलिए हैंग्ड मैन का कार्ड यहाँ पर आया है। आप में से ज़्यादातर लोगों के पार्टनर्स की करंट एनर्जी में हो सकता है कि ये सिचुएशंस चल रही हों। अब हम देखेंगे जजमेंट क्यों आया है, ये भी ले रही हूँ। Hierophant, Devil, King of Wands, Knight of Cups, Five of Pentacles and the Chariot. यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि आप में से कुछ लोग शादी का डिसीजन लेने वाले हैं आपके साथ, और इसके लिए उनको कुछ रोड डिसीजंस लेने पड़ रहे हैं। मे बी आप दोनों का कास्ट कल्चर डिफरेंस हो, या एज डिफरेंस हो, या आपका कोई पास्ट हो, या इनका कोई पास्ट हो, या आपकी फैमिली या इनकी फैमिली एग्री नहीं कर रही हो, तो ये डिसीजन लेंगे शादी को लेकर, ठीक है, क्योंकि ये आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं।
आप में से कुछ लोग के पार्टनर डिसीजन लेंगे थर्ड पार्टी के खिलाफ। मे बी थर्ड पार्टी बहुत ज़्यादा डोमिनेटिंग हो, कंट्रोलिंग हो, कोई ऐसा डेविल एनर्जी है इनके लाइफ में जो कि इनको टॉर्चर करती है या करता है, या बहुत ज़्यादा टॉक्सिक रिलेशनशिप में है, वहाँ से निकलने का डिसीजन लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ मेजर डिसीजंस होते हुए दिख रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर कुछ लोगों से रेजोनेट कर सकता है, कुछ लोगों के पार्टनर की लाइफ में उनके पेरेंट्स शादी को लेकर प्रेशर दे रहे हैं अरेंज्ड मैनर में, मे बी उनका रिश्ता फिक्स कर रहे हैं या रिश्ता की बात कर रहे हैं। जिस चीज़ के लिए यहाँ पे डेथ का कार्ड आया है, ये एंडिंग करना चाहते हैं, ये डिसीजन लेंगे अपने लव लाइफ को लेकर बोल्डली, पूरी तरह से हिम्मत में आकर, स्ट्रेंथ में आकर ये कुछ बड़ा डिसीजन लेंगे और होपफुली वो डिसीजन आपके फेवर में हो। देखते हैं टेम्परेंस, क्या ये बैलेंस कर पाएंगे सब कुछ? वाह, टेम्परेंस को टेम्परेंस ने क्लैरिफाई किया है। पेरेंट्स का इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़्यादा है। मैंने पहले ही कहा था ना कि ये बैलेंस बनाकर चलना चाहते हैं दोनों सिचुएशंस में। मदर इश्यूज हो सकते हैं, वाइफ इशू, हस्बैंड इशू, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स यहाँ दिख रही हैं। थर्ड पार्टी जो भी है आप दोनों के रिलेशनशिप में, चाहे वो जो भी हो, यहाँ पे इन्वॉल्वमेंट दिख रही है। अगर ये बैलेंस बनाकर चलने की कोशिश कर रहे हैं कि सब कुछ म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग पे हो जाए, बीच का रास्ता निकल जाए, पीसफुली सॉर्ट आउट हो जाए, बट अगर ऐसा होता नहीं है तो ये फिर एक नई शुरुआत करने के लिए आपके साथ ये किसी भी हद तक जा सकते हैं। मतलब ये टेम्परेंस के बाद डेथ का कार्ड है, तो ये एंडिंग भी कर सकते हैं। कोई एक सिचुएशन जो भी इनको रोक रही है या जो भी इनको इनके जो भी इनका Soul पर्पस है उसके तक बढ़ने के लिए रोक रही है, तो यूनिवर्स का इंटरफेरेंस खुद होगा, Divine खुद इंटरफेयर करेगी और कुछ ऐसी सिचुएशंस अराइज होंगी जिसके बाद या तो सब कुछ बैलेंस हो जाएगा या तो एक सिचुएशन एंड हो जाएगी। डेथ का कार्ड क्यों आया है करंट एनर्जी में? हो सकता है फैमिली इश्यूज बहुत ज़्यादा हों, फैमिली से बातचीत नहीं करेंगी या नहीं करेंगे, या फैमिली के अगेंस्ट जाके कोई डिसीजन लेना चाह रहे हैं, हैंग्ड सिचुएशन से बाहर निकलना चाह रहे हैं पूरी स्ट्रेंथ में। बहुत रूड डिसीजंस हो सकते हैं, इसीलिए स्ट्रेंथ का कार्ड आया है, मतलब ताकत की ज़रूरत है। सैड है, दुखी तो रहेंगे ही ऑब्वियसली, लेकिन आपको भी खोना नहीं चाहते, तो ये कुछ बड़े फैसले लेते हुए नज़र आ रहे हैं। मे बी इन सब चीज़ों की वजह से आपसे भी बातचीत ना हो रही हो या आपके साथ इस समय सेपरेशन में हो, बिल्कुल नो कॉन्टैक्ट हो, लेकिन इन्होंने कम्प्लीटली मूव ऑन नहीं किया है आपसे, अभी भी स्टक हैं इस रिलेशनशिप पर। The fool का कार्ड क्यों आया है मेजर अरकाना से?
The fool को क्लैरिफाई किया है eight of cups and empress. जो भी थर्ड पार्टी है वहाँ से मूव ऑन करेंगे, चाहे वो जो भी हो आपके लाइफ में, जो भी थर्ड पार्टी है, जो भी कंट्रोलिंग है, जो भी डोमिनेटिंग है, चाहे वो पेरेंट्स हो, चाहे वो कोई थर्ड पार्टी हो, चाहे वो उनका काम हो, चाहे उनका वर्क हो, चाहे उनकी जॉब हो, चाहे जो भी बीच में आ रहा था या आ रही थी, ये वहाँ से निकल जाएंगे, मूव ऑन करके केयर फ्री होके अपने लाइफ में रहना चाहते हैं। किसी तरह की बाउंडेशन या ज़बरदस्ती किसी ऐसे टॉक्सिक रिलेशन में अगर हैं जहाँ पे इनको कोई खुशी नहीं मिल रही है, ना सामने वाला खुश है ना ये खुश हैं, तो ये वहाँ से निकलने का डिसीजन लेंगी या लेंगे, ऐसी एनर्जी यहाँ पर दिख रही है। जस्टिस का कार्ड क्यों आया है करंट एनर्जी में? ऐसा लगा जैसे एक कार्ड और आया है, एक बार और चेक कर लेती हूँ। हम्म मुझे क्यों लगा जैसे आया है? कौन है, क्यों छुप रहा है? ये रहा हर्मिट। हर्मिट का मतलब भी छुपना ही होता है, आइसोलेशन में रहना। <laughs> ओके, तो जस्टिस को क्लैरिफाई किया है page of swords and three of cups ने। आपके पार्टनर आपको जस्टिस देना चाहते हैं और छुप छुप के आपको स्पाई भी करते हैं। यहाँ पर क्लियरली दिख रहा है आपके साथ जो भी उनकी मेमोरीज़ हैं, जो भी उनके एक अच्छी मेमोरीज़ कह दें, या आपके साथ जो भी टाइम इन्होंने स्पेंड किया है, या जो भी आपके साथ इनका पिक्स है या सोशल मीडिया है, ये आपको बहुत ज़्यादा स्पाई कर रहे हैं ऐसा लग रहा है। और ये आपको इस रिलेशनशिप में जस्टिस देना चाहते हैं, आपके साथ चीट नहीं करना चाहते, आपके साथ धोखा नहीं करना चाहते हैं। तो बहुत ही प्यारी एनर्जी है। देखते हैं नेक्स्ट एक्शन, प्लीज़ गाइड करें एंजल्स। पहले नेक्स्ट एक्शन हम रून से देखेंगे और फिर हम साइकिक tarot से देखेंगे। प्लीज़ गाइड करें एंजल्स। नेक्स्ट एक्शन मेरे व्यूअर्स की तरफ क्या होने वाला है? आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ पॉजिटिव रहना है, मैनिफेस्ट करना है। आप में से ऐसा लग रहा है कि जो जो भी कार्मिक से डील कर रहा होगा या होगी, उनका एंडिंग दिख रहा है यहाँ पर। ऐसा लग रहा है आपके कार्मिक रिलीज होंगे।
अगर आपके रिलेशनशिप में कोई कार्मिक है तो वो रिलीज़ होगा, या अगर आप किसी कार्मिक पार्टनर से डील कर रहे थे या कर रही थी तो वो आने वाले समय में टावर मोमेंट आएगा और वो रिलीज़ होता हुआ दिख रहा है। साथ ही साथ यहाँ पर ऐसा भी दिख रहा है कि आप में से कुछ लोगों को गिफ्ट्स मिलते हुए दिख रहे हैं। आपके पार्टनर आपकी तरफ किसी तरह का जेस्चर करते हुए दिख रहे हैं, आपको मैसेज करेंगे अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे। आपके लव लाइफ में ऐसा लग रहा है जैसे कि वो आपको किसी तरह का जेस्चर देंगे, गिफ्ट देंगे या मनाने की कोशिश करेंगे। इस रिलेशनशिप में आपका रिलेशनशिप आगे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। आपको just go with the flow वाली एनर्जी में रहना है। न्यू बिगनिंग यहाँ ज़्यादातर लोगों के लाइफ में दिख रही है with prosperity and abundance, action होता हुआ दिख रहा है, ठीक है। ये सारे कार्ड्स रून्स पॉजिटिव हैं, ठीक है। तो आपके लाइफ में, लव लाइफ में यहाँ पर बहुत पॉजिटिविटी आते हुए दिख रही है और गिफ्ट्स ज़्यादातर लोगों को रिसीव होंगे। किसी तरह का मैसेज, किसी तरह का आ, कोई तोहफा आपको मिल सकता है, मे बी आपको मिलने को बुलाएं और आपको कोई सरप्राइज़ दें, तो बहुत ही अच्छी एनर्जी है। कुछ लोगों के लिए यहाँ पर वार्निंग है कि अगर आपका रिसेंटली ब्रेकअप हुआ है या होता है तो आप समझ जाना कि अगर बहुत बुरी तरह से ब्रेकअप होता है तो आप समझ जाना कि आपके कार्मिक रिलीज़ हो रहे हैं, क्योंकि कुछ लोगों के साथ ऐसा हो सकता है, ऐसा रून्स बता रहे हैं। नेक्स्ट प्लीज़ गाइड करें। नेक्स्ट एक्शन, नेक्स्ट एक्शन मेरे व्यूअर्स की तरफ उनके पार्टनर्स का क्या होने वाला है। यूनिवर्स भी आना चाहते हैं तो हम ले लेते हैं। आप में से ज़्यादातर लोगों के पार्टनर्स का sacral chakra and base chakra heal हो रहा है, लोअर चक्रा से डील कर रहे हैं, लोअर चक्रा की हीलिंग चल रही है। तो हो सकता है आपके लोअर में बहुत ज़्यादा पेन हो, आपके टमी में, आपके सैक्रल चक्रा में, आपके बेस चक्रा, आपके पैर में बहुत ज़्यादा पेन हो सकता है। आपके लाइफ में बैक पेन बहुत ज़्यादा दिख रहा है, या आपके लाइफ में मॉनेटरी इश्यूज हो सकते हैं। अचानक से आपको लगेगा कि यार इतनी प्रॉब्लम क्यों आ रही है मेरे लाइफ में, तो आप आपके पार्टनर को मिरर करते हुए दिख रहे हो। यहाँ पर आप में से ज़्यादातर लोगों के पार्टनर्स आपकी तरफ बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। ट्रेडिशनल वे में आपके साथ शादी करेंगे, पूरे रीति रिवाज के साथ। थोड़ा सा इंतज़ार है, थ्री नंबर इंपॉर्टेंट है, डबल थ्री आया है यहाँ पर, थ्री नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो यूनिवर्स की गाइडेंस है, यूनिवर्स को thank you कहिए, यूनिवर्स की ब्लेसिंग्स हैं आपके साथ ऑलवेज। और मैनिफेस्ट करिए, पॉजिटिव एफर्मेशन यूज़ करिए, होप रखिए, बिल्कुल पॉजिटिव होप रखिए, ठीक है। देखते हैं वेटिंग क्यों आया है।
थ्री ऑफ वॉन्ड्स क्यों आया है? ओके, थोड़ा सा इंतज़ार करिए। जो भी थर्ड पार्टी सिचुएशन है या जो भी कार्मिक्स है वो एंड होते हुए नज़र आ रही है। ट्रांसफॉर्मेशन, मेजर ट्रांसफॉर्मेशन जो भी यूनिवर्स कर रही है वो आपकी बेहतरी के लिए कर रही है। यूनिवर्स का कार्ड क्यों आया है? क्या कहना चाहते हैं यूनिवर्स? यूनिवर्स आपको कहना चाहती हैं कि जो भी ब्रेकअप हुआ है, जो भी चीटिंग आपको मिली है, जो भी हार्ट ब्रेक हुआ है, जितना भी आप रोए हैं, तड़पे हैं, वो सब आपके लव लाइफ में सक्सेस के लिए और पास्ट लाइफ कर्मा को हील करने के लिए और आपके कमिटमेंट के लिए और न्यू बिगनिंग के लिए ही हुआ है। जितना भी आप रोए हैं इस रिलेशनशिप में उसका फल अब आपको मिलेगा। जितना धोखा आपने खाया है, जितना आपने सहा है, वो सब का फल अब आपको मिलेगा। आप में से कई लोगों का Divine टाइमिंग आ चुका है। सो, ये नेक्स्ट एक्शन है आपकी तरफ। थ्री नंबर इंपॉर्टेंट है। Three hours, three days, three hours, three days, three minutes कुछ लोगों के लिए, लकी वंस। देखते हैं एंजल्स की तरफ से क्या गाइडेंस आ रही है आज के लिए। लुक फॉर अ साइन। ज़्यादातर लोगों को साइंस या सिंक्रोनिसिटीज़ मिल रही होंगी आपके पार्टनर्स की तरफ से या यूनिवर्स की तरफ से या एंजल्स की तरफ से। ड्रीम्स पे बहुत फोकस रहिए, स्पेशली अगर आपको इस समय बहुत ज़्यादा न्यू बेबीज़ के बर्थ या फिर किसी एनिमल को बर्थ देते हुए, जन्म देते हुए, चाहे स्नेक्स को स्किन चेंज करते हुए या स्नेक की बर्थ होते हुए अगर आपको दिख रहा है, या अगर आपको ड्रीम्स आ रहे हैं, हॉरर ड्रीम्स आ रहे हैं, या अगर आपको ऐसा लग रहा है जैसे कि आपको बहुत ज़्यादा नंबर्स अब आपको बहुत कम दिख रहे हैं या एंजल्स आपको बहुत कम साइन दे रहे हैं, तो हो सकता है कि आप अब पूरी तरह से बैलेंस्ड हैं। अब एंजल्स को आपको उतनी गाइडेंस की ज़रूरत नहीं पड़ रही है। कुछ लोगों को अगर साइंस नहीं दिख रहे होंगे तो उन्हें लग रहा होगा कि यार अब मुझे साइंस क्यों नहीं दिख रहे हैं, तो उसका भी रीज़न होता है। एंजल्स आपसे थोड़े दिन के लिए कट ऑफ कर लेते हैं ताकि अब आप बैलेंस्ड वे में हैं तो आप देखें कि वो आप कितने बैलेंस्ड हैं। तो यहाँ पर पहला गाइडेंस है लुक फॉर अ साइन। आपको जो भी साइंस मिल रही है उसको नोटिस करिए और उसके आने वाले तीन महीने तक नोटिस करिए कि उस साइन का क्या असर हो रहा है। अगर कोई असर हो रहा है तो मतलब उस साइन के मायने थे, और अगर कोई असर नहीं हो रहा है तो मतलब कि वो साइन नहीं था, वो आपको सिर्फ कहीं से आपने देखा या सुना और आपने नोटिस कर लिया, वो एनर्जी हो सकती है। अबंडेंस, अगर साइन मिलने के बाद आपके लाइफ में मॉनेटरी बेनिफिट होने लगता है, आपकी बहुत अच्छी जॉब हो जाती है, आपका सेल्फ ग्रोथ होने लगता है। सेल्फ ग्रोथ का मतलब सिर्फ मेडिटेशन नहीं होता, सेल्फ ग्रोथ ओवरऑल ग्रोथ होती है। आपकी लव लाइफ में भले बात आगे ना बढ़े, बट आपकी मटेरियल थिंग्स में आप मैस्कुलिन एनर्जी बैलेंस होती है तो आपकी पैसे की गति बढ़ जाती है, बहुत ज़्यादा फाइनेंस फाइनेंशियल कंडीशन इंप्रूव होने लगती है, बहुत ज़्यादा आप खुद पे फोकस होने लगते हैं। जैसे कि आपके मैस्कुलिन रहते हैं, आप पर बहुत ज़्यादा फोकस नहीं रहते हैं, अपने ऊपर रहते हैं, वैसे ही आप चेंज हो जाते हैं, आप स्विच हो जाती है एनर्जी, फिर वो फेमिनिन एनर्जी में हो जाते हैं, वो आपको चेज़ करते हैं और आप मैस्कुलिन एनर्जी में हो जाते हो। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा मैस्कुलिन भी नहीं रहना है, बहुत ज़्यादा फेमिनिन भी नहीं रहना है, बैलेंस बनाकर चलना है, ठीक है। तो और ये बैलेंस कैसे बनेगा? मेडिटेशन से। जितने भी पास्ट लाइफ कार्मिक्स हैं सबको माफ़ कर दीजिए, सबसे पहला काम, ठीक है। बी असर्टिव, बिल्कुल पॉजिटिव रहिए, जो होता है जो होगा अच्छे के लिए होगा। स्ट्रेस लेने से सिर्फ अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारते हैं, स्ट्रेस बिल्कुल मत लीजिए। सो ये थी आज की रीडिंग। होप आपको इस रीडिंग से गाइडेंस मिली हो। रीडिंग पसंद आई हो ज़रूर लाइक करें, चैनल पसंद आया हो ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। Thank you so much, take care of yourself, bye bye.